नमस्कार मी गोईन देश्मुक राहनार करड़ा तलोकार रिसोट जेला वाशिम महाराश्टर चे मैं अभी पिछले 6 साल से गोकृपामृत यूज कर रहा था तो गोकृपामृत क्या है यह मेरे को मालूम नहीं था तो यह सबसे पहले मेरे को हमारे गुरुजी जो हमारे गु यह मेरे के बाद म sn Şimdi अपने खेत में यूज क्या अपने लादी के में हम या गेमिकल पे हम हलता तो गोकृप केमिकल नीदी तो तब हमें उसका आपरे एक ऐक पंधरा से विस क्यूंटल टका अभी जो 6 साल से लोग यूज कर रहे तो तबी से हमारा और जी बढ़ गया और हमारी जो खर्चा था वह भी खर्चा एक बहुत कम हो गया तो उससे गोकुरुपा की रिजल्ट हमें बहुत ही अच्छे मिले अभी तक मैंने किसनों को मुपने दे दिया मेरे यासे तो सब लोगों ने जो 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 लोगों कि वह बहुत ही अच्छा है अभी ऐसा कोई भी किसन नहीं बोला कि हमने उससे कुछ दिक्कत है तो हल्दी में जैसे गोकुरुपा यूज करते गई उनकी जो कुर्कुमी रहे थि सबसे मुधक होता है कि कुर्कुमी तो वह कुर्कुमी में पहले हमारे शैलम के वश्या के तिन पॉइंट में रहे थे था भी गोकुर पाइस यूज करते तब से छे पॉइंट सेवन तक हो गई है मेरा नाम योगेश पटेर मैं आसेगाव पेंसे महारास्टर से हूँ यह हमारे गोईन भाई है इनके यहाँ से हमने कल्चर लाके हमारे खेत में प्रव्यक किया था हमने हल्दी के फसल में उसता इस्तुमाल किया जो विद्याफिट से हमने वहराइटी लाई थी पीड़े की वायगाओ उसका विद्याफिट का कैना था कि इस वहराइटी का तेरा से पंद्रा क्विंटल पर एकर आवरेज है और हमने जब से गवकुर्पा अमरूत खेत में डाला उससे उसना दुगना हो गया हम अभी हर साल उस वहराइटी का आवरेज लगबक 25-27 क्विंटल छे मह में उस हाल्दी का उत्पादन लेते हैं तो हमारा यह कहिना है कि सब सभी किसान भायों ने गवकुर्पा अमरूत का इस्तमाल खेती में करना चाहिए उससे ब्यक्टरिया बढ़ते हैं जमीन अच्छी रहते हैं यह हमारा आनुबव है मेरा नाम गोपाल बोरकर है मैं केवी के कुरुशिविद्धन के इंदर करड़ा वहां की जो साइंटिस्ट है डॉक्टर निवरुत्य पठिल उनके मादिन से काम कर रहा हूँ मैंने अभी एक साल में एक ही पेड़ पर वह गोक्रोपा मुरतम का यूज करना चालू किया है कि अपने को ट्रायल होना चाहिए इसलिए तो वह जो पेड़े वह खेत में के सबसे साइच के बारे में बताना हुआ तो उसकी साइच सबसे अच्छी है बाकी की तौर पर और खर्च भी बहुत कम हो चुका है कि खर्च ही नहीं हुआ है तो अभी आगे उसका जरूर उप्यूग करेंगे